नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारी डिस्कशन रहेगी Visa appointment के ऊपर। तो वीज़ा की ये appointment है मेरे पास तीन कंट्रीज़ की, Poland की, एक हमारे पास Portugal के हैं और कुछ appointment हमारे पास जर्मनी की हैं। तो आज उनके ऊपर हमारी डिस्कशन रहेगी क्योंकि इन appointment में सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही है मार्केट के अंदर। तो पहले तो मैं सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा जो बच्चे परेशान हैं जर्मनी के बैचलर वाले, बहुत ज़्यादा कमेंट्स लिखते हैं हमें कि सर हमें ये बताएँ कि बैचलर की appointment कब खुलेंगी। तो लास्ट वाली वीडियो में मैंने बताया था कि प्रोबेबली 15 दिसंबर के बाद हमें कुछ ना कुछ अपडेट मिलेगी appointment के बारे में, लेकिन 15 के बाद भी अभी तक कोई appointment खुली नहीं है। तो अभी जो इनकी फिर एक न्यू अपडेट आई है कि German embassy ने अभी ये बताया है कि हम जो Visa appointment है bachelor degree वालों की वो फर्स्ट ऑफ जैन के बाद खोलेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है उन बच्चों के लिए जिन्होंने bachelor degree करने के लिए कहाँ पर जाना है, जर्मनी में जाना है। तो जर्मन से रिलेटेड हमारी बहुत सारी वीडियोज़ हैं हमारे चैनल पर देख सकते हैं। जर्मन के ऊपर मैं हर एक चीज़ को ऑलवेज अपडेट करता रहता हूँ। इवन मैं केस स्टडी बनाकर भी कुछ केस आप तक लाता हूँ अपने YouTube चैनल के थ्रू कि आप जो लोग किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं तो वो कैसे प्रिकॉशंस लें before going to any country. Even अभी जो एक स्कैम आया था कुछ दिन पहले कि कुछ वहाँ की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ क्लोज हो चुकी हैं जर्मन के अंदर, क्योंकि जितनी भी मेरी आप वीडियोस देखेंगे जर्मन से रिलेटेड कम से कम 50 से ज़्यादा वीडियोस हैं हमारे चैनल के ऊपर। हर एक वीडियोस में मैं एक ही वर्ड रिपीट करता हूँ, चाहे आपने मेरे थ्रू जर्मन जाना है, चाहे किसी भी कंसल्टेंट के थ्रू जाना है, तो सिर्फ आप वहाँ पर पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाएं, तब क्या होगा कि आपके बहुत सारे पैसे बच सकते हैं। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के मैंने प्रॉब्लम्स बताई थी, क्या बताई थी कि कभी भी बंद हो सकती हैं जो वहाँ पर सिचुएशन चल रही हैं। तो अगर आपने गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में डाला होगा एक तो फीस नहीं आएगी, अगर फीस कुछ आती भी है पाँच सौ हज़ार यूरो की तो बच्चे ने वहाँ जाकर पे करनी है। इवन हमारे पास वहाँ पर अगर आपने जर्मन ए वन से लेकर बी टू सीखना है वो भी हम पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ के अंदर करवाते हैं, इनसाइड जो कि यूनिवर्सिटीज़ का कैंपस है। इवन जिन बच्चों को स्टूडिंग कॉलेज लगता है, कुछ बच्चे यहाँ पे स्टूडिंग भी प्राइवेट कॉलेजेस से जाकर करते हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से जाकर वहाँ पर करते हैं जर्मनी में। हम आपका स्टूडिंग कॉलेज, स्टूडिंग कॉलिंग वो भी हम वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में करवा सकते हैं जिसकी कोई भी फीस नहीं है। अगर आपकी जर्मन के लिए, जर्मन लैंग्वेज सीखने के लिए अगर आपने जब बैचलर या मास्टर डिग्री में जाना ए वन से बी टू करना है, जो उसकी फ़ीस भी आएगी वो ये लेकर चलें 2000 यूरो से लेकर 3500 यूरो के बीच की रहेगी। ये भी आप एक अच्छा एडवांटेज ले सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं जर्मन से रिलेटेड। आज की डेट में जो Visa appointment के ऊपर प्रॉब्लम चल रही है उसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा। अभी मैंने आपको बता दिया कि जिन बच्चों की बैचलर वाली Appointment है वो जैन के बाद मैक्सिमम चांसेस हैं ओपन हो जाएंगी। इसकी कंफर्मेशन हमारे पास मतलब एम्बेसी से भी लिखकर आ चुकी है। उन्होंने भी हमें कंफर्मेशन दी है कि हमारी जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो चाहती है कि अभी जो Visa appointment को है उसको स्ट्रीमलाइन किया जाए। वो जनवरी के बाद वो मैक्सिमम जितने भी उनकी Appointment रहती है डी वीज़ा की वो उनको ओपन करेंगे। अभी रिसेंटली मैंने ये जर्मन की दो अपॉइंटमेंटें उठाई हैं बच्चों की, जिन बच्चों ने वहाँ पर मास्टर डिग्री करने के लिए जाना है। तो मास्टर डिग्री करने वालों के लिए अभी ये रिसेंट हमारी अपनी Appointment हमारे दो बच्चों की है। तो हमारे भी कुछ मास्टर के बच्चे हैं जिन्होंने मास्टर डिग्री करने के लिए जाना, हमारे थ्रू प्रोसेस हो रही हैं, उनकी हमने ये Appointment उठाई हैं। इनका हम बहुत जल्द केस एम्बेसीज के अंदर डालेंगे। अभी मैंने कुछ दिन पहले ये भी बताया था कि आज की डेट में German embassy बच्चों से ऑनलाइन इंटरव्यू भी ले रही है। ऑनलाइन मीन्स टेलीफोनिकली उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछती हैं। वो क्वेश्चंस रिलेटेड टू आपकी स्टडीज़ से है, आपकी प्रीवियस स्टडी से है, वहाँ जाकर आपने क्या करना है उससे रिलेटेड है। इवन आपकी एजुकेशन है जो इंडिया के अंदर गेन किया, और German embassy आज की डेट में हर एक डॉक्यूमेंट को प्रॉपरली चेक कर रही है। जो बच्चे जर्मन का फेक डॉक्यूमेंट लगाकर वीज़ा लेने की कोशिश कर रहे हैं उनको वार्निंग है कि वो ऐसा काम ना करें, क्योंकि वो बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन में आ सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत बड़ा स्कैम निकला था कुछ दिन पहले। तो ये तो जर्मन की थी। इसी तरीके से ये जर्मन का मैंने अपडेट कर दिया। Poland की ये अभी हमने रिसेंट दो बच्चों की Appointment ली है Poland की। ये Poland के बच्चों की Appointment ली है जिन बच्चों ने वहाँ पर स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर जाना है जहाँ वर्क परमिट की Appointment लेनी है। तो अगर आपकी Poland की भी Visa appointment में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। लेकिन Poland embassy वीज़ा देने में बहुत ही इसका बुरा हाल है, डालने का फ़ायदा नहीं है वीज़ा। मैं सच बताता हूँ, हर एक फैक्ट बताता हूँ। फैक्ट के बाद आपने डिसीज़न लेना है कि क्या हमें आगे केस को प्रोसीड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हाँ, फिर भी आपने Appointment लेनी है आइदर स्टूडेंट की या आपने वर्क परमिट की, तो Crown Immigration उसमें हेल्प कर सकती है। इसी तरीके से ये हमने अभी दो recent appointment Portugal family reunion की उठाई हैं। जो लोग फैमिली रियूनियन की Appointment नहीं ले पा रहे हैं, जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो वो भी Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration आपकी उसमें हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकती है। तो अगर आपको किसी भी टाइप के नेशनल वीज़ा या डी वीज़ा की जितनी भी मैंने ये कंट्रीज़ बताई हैं इसकी कोई प्रॉब्लम्स है तो Crown Immigration से संपर्क करें। Crown Immigration आपको कोई ना कोई उसका वे बता सकती है। ऐसा नहीं है कि हमारी कोई एम्बेसी में हमारी सेटिंग है, हमारे डेडिकेटेड स्टाफ जो आईटी का स्टाफ है, मैंने चार बंदे स्पेशली इसी के ऊपर लगाए हुए हैं जिसको इसी की हम सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं। वो डे नाइट सिर्फ Appointment ही चेक करते हैं। तो आप हमें संपर्क करें तो हम आपकी इसमें हेल्प कर सकते हैं। अगर आपकी और भी किसी कंट्री की Appointment की प्रॉब्लम है, Crown Immigration आपको बता सकती है। Crown Immigration ऑलवेज ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आती है और हम ऑलवेज ही फैक्ट बताने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग तो बहुत अप्रिशिएट करते हैं और कुछ लोग बेचारे मतलब नाराज़ भी हो जाते हैं, यार आप तो बहुत ही ज़्यादा ही बता देते हो। तो कुछ बेचारे कमेंट्स भी गलत लिखते हैं बीच में हमारी वीडियो देखकर। तो एनी हो, जो अच्छा लिखता है उनको भी मेरा थैंक्स है, जो गलत भी कमेंट्स लिखता है उनको भी मेरा सलूट है, कोई बात नहीं। तो इस तरीके से हमारे चैनल के ऊपर कम से कम इससे रिलेटेड 600 से ज़्यादा वीडियोज़ हैं, अगर उनको भी देखना चाहते हैं वो सारी की सारी इन्फॉर्मेटिव है, आप मेरे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। अगर आप मेरी डेली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर पुश करें, क्योंकि मैं डेली एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालता ही रहता हूं अपने चैनल के ऊपर, जो कि फॉरेन वर्ल्ड के वर्ल्ड फॉरेन कंट्रीज़ के वीज़ा न्यूज़ से रिलेटेड हो सकती हैं, आपको भी बेनिफिट कर सकती है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.